Good morning student, I am Sudhakar sir and today I teach to you class 6 mathematics exercise 7.6। Student पिछली वीडियो में मैंने आपको I J K L question number question पढ़ाया था। आज मैं आपको यम क्वेश्चन नंबर यम पढ़ाऊंगा फर्स्ट का and question number second and third पढ़ाऊंगा। क्वेश्चन नंबर एम आप देख रहे होंगे इसमें क्या है आपका sixteen upon five minus seven upon five. इसका तो सॉल्व बहुत ईजी है, आप देख सकते हैं। इसको सॉल्व करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे सॉल्व लिखिए, कौन सा सॉल्व नंबर एम है। सॉल्व एम में आप क्या करेंगे, सॉल्व एम में आपको यहाँ पे दिया गया है sixteen upon five minus seven upon five, sixteen upon five minus seven upon five. अब आप देख रहे हैं दोनों का डिनोमिनेटर सेम है तो आपका फाइव हो जाएगा। सिक्सटीन में सेवन माइनस कर देंगे तो क्या आएगा, सिक्सटीन में सेवन माइनस कर देंगे तो नाइन आ जाएगा। तो नाइन अपान फाइव ये आंसर हो गया आपका कंप्लीट सॉल्व नंबर एम। और सॉल्व नंबर एम एन में क्या है, four upon three minus one upon two. इसको सॉल्व कैसे करेंगे तो देखिए सॉल्व एन भी देख लीजिए। सॉल्व एन में क्या दिया है, four upon three minus one upon two question है, तो आप लिखेंगे सॉल्व एम, सॉल्व एन, यहाँ क्वेश्चन है four upon three minus one upon two, LCM of three and two, three and two, three और टू का एलसीएम क्या होगा तो आपको मालूम है सिक्स आ जाएगा। आप लिखेंगे यहाँ पे सिक्स है, अब ये फोर है तो थ्री टू जा सिक्स माइनस वन है, टू थ्री जा सिक्स है। अब फोर थ्री जा कितना होता है, फोर टू जा कितना हो, eight minus three upon six, eight में थ्री माइनस करेंगे तो आपको मालूम है फाइव अपान सिक्स, ये क्या हो जाएगा सॉल्व एन का आंसर फाइव अपान सिक्स। तो इस तरह आपका एन नंबर क्वेश्चन भी सॉल्व हो गया। अब हम क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड आपका है क्या, क्वेश्चन नंबर सेकंड में Sarita bought two upon five metre of ribbon. Sarita ने क्या किया कि two upon five metre ribbon खरीदा and Lalita bought three upon four metre of ribbon, और ललिता ने three upon four metre ribbon खरीदा। What is the total length of ribbon they bought, तो उन्होंने टोटल कितना रिबन खरीदा इसमें बताना है, तो दोनों को ऐड करना है। तो आप लिखेंगे, क्वेश्चन देखेंगे इसमें, क्वेश्चन में ये कहता है Sarita bought two upon five metre of ribbon, Sarita ने तो two upon five metre ribbon खरीदा and Lalita bought three upon four metre of ribbon, और ललिता ने three upon four metre ribbon खरीदा। What is the length of the ribbon they bought, तो उन्होंने टोटल कितना रिबन खरीदा ये आपको बताना है, ये आपको इसमें बता। तो आप क्या लिखेंगे, पहले नंबर पे सॉल्वेशन डाल के यहाँ पे लिखेंगे सरिता बॉट रिबन, सरिता ने रिबन खरीदा। सॉल्व सेकंड है, सॉल्व सेकंड, सरिता बॉट रिबन लिखेंगे, सरिता बॉट रिबन। सरिता ने रिबन कितना खरीदा आप देखेंगे, Sarita bought ribbon two upon five metre. Sarita के बाद कौन है? Lalita bought ribbon, Lalita bought ribbon. अब ललिता ने रिबन कितना खरीदा ये आपको मालूम होना चाहिए कि कितना खरीदा, थ्री अपान फोर मीटर। कितना खरीदा? Three upon four metre. अब इनका आपको क्या करना पड़ेगा, एडिशन करना पड़ेगा। आपने लिखा सर, आपने लिखा सरिता बॉट रिबन, सरिता ने कितना रिबन खरीदा? Two upon five metre. Lalita bought ribbon, Lalita ने रिबन कितना खरीदा? Three upon four metre. अब इसने पूछा है लास्ट में what is the total length of the ribbon they bought, तो उन्होंने मिलकर के टोटल कितना रिबन खरीदा, तो यहाँ पे लिखेंगे they bought total ribbon, they bought total ribbon. तो क्या लिखेंगे यहाँ पे, they bought total ribbon, they bought total ribbon, bought total ribbon. दोनों ने मिलकर के टोटल कितना रिबन खरीदा, तो आप इसमें क्या करेंगे, ऐड कर देंगे two upon five plus one upon four, three upon four. दोनों का एडिशन करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, फाइव फोर का एलसीएम आपको क्या मिल जाएगा, ट्वेंटी, ये आपको मालूम है। अब टू का मल्टीप्लाई किसके साथ हुआ, फोर के साथ, two into four plus three का मल्टीप्लाई किसके साथ हुआ, थ्री का मल्टीप्लाई फाइव के साथ हुआ, थ्री इंटू फाइव। तो आपको क्या मिला, टू फोर जा एट प्लस थ्री फाइव जा fifteen upon twenty. Fifteen eight कितना होता है आपको मालूम होना चाहिए, ट्वेंटी थ्री अपान ट्वेंटी। तो दोनों ने मिल करके कितना टोटल रिबन खरीदा, twenty three upon twenty metre इसने रिबन खरीदा। तो आप क्या लिखेंगे, टोटल इसने इन्होंने रिबन कितना खरीदा, टोटल इन्होंने रिबन खरीदा जो था twenty three upon twenty metre. हम समझ में आ गए आपके। फिर इसके बाद आपका देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, नैना वाला है।